ओम नमो भगवते वासुदेवाय। सावन कृष्ण पक्ष की एकादशी को कामिका एकादशी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये एकादशी चातुर्मास की प्रथम एकादशी होती है और सावन के महीने में आती है, इसलिए इसका महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में कामिका एकादशी की बहुत ही सरल पूजा विधि शेयर करने जा रही हूँ। इससे पहले भी मैंने कामिका एकादशी के कई प्रकार के वीडियोस आपको दिए हैं, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर करिएगा ताकि ये किसी अन्य के भी काम आ सके। और अगर आज आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य रूप से करिएगा। तो देखिए, हम ये जो पूजा है खुले में छत पे करें, आप बैल्कनी में कर सकते हैं या फिर आप अपने घर के मंदिर पूजा स्थल के सामने भी इस पूजन को कर सकते हैं। एकादशी के दिन तुलसी मैया की पूजा का भी विधान बताया गया, तो हमने यहाँ पर तुलसी मैया को भी विराजमान किया है। और यहाँ पर देखिए एक हमने पटा लगाया है, चौकी या पटा आप लगा लें और उसके ऊपर हम देखिए आज के दिन विष्णु भगवान का स्नान आदि से पूजन करेंगे। आप चाहे तस्वीर भी ले सकते हैं, नहीं तो देखिए आज के दिन वैसे शालिग्राम शिला का पूजन करने का विशेष विधान बताया गया है। अगर आपके पास शालिग्राम जी हैं तो आप उनका विशेष रूप से आज के दिन पूजन करें, नहीं है तो आप लड्डू गोपाल का भी पूजन कर सकते हैं, भगवान श्री कृष्ण का भी पूजन कर सकते हैं, विष्णु जी के साथ साथ आप लक्ष्मी मैया का भी पूजन कर सकते हैं। कामिका एकादशी के दिन हमें पंचामृत से लड्डू गोपाल जी, ठाकुर जी या अपने विष्णु भगवान को या फिर शालिग्राम भगवान को आप पंचामृत से स्नान अवश्य रूप से कराएं। इस प्रकार से सर्वप्रथम हम जल से गंगा जल मिक्स करके स्नान कराएंगे और उसके बाद में हम पंचामृत अर्पित करेंगे। तो बहुत ही विशेष एकादशी होती है। जितने भी हम व्रत पूजन करते हैं वो हम इस जगत के लिए करते हैं, यानी कि इस संसार में हमें सुख आदि की आवश्यकता होती है उसके लिए करते हैं, परंतु जो एकादशी का व्रत होता है वो हमारे परलोक के लिए होता है, हमारी आत्मा की शुद्धि के लिए होता है, मुक्ति के लिए होता है, प्रभु की प्राप्ति के लिए होता है। तो ये व्रत सभी को अवश्य रूप से करना चाहिए। तो देखिए पंचामृत से स्नान कराने के बाद में हम यहाँ पर शुद्धोदक स्नान करा देंगे। हो सके तो अपनी मूर्ति को आप इत्र की मालिश अवश्य रूप से कर दें स्नान कराने के बाद में। अब देखिए चौकी के ऊपर हम पीला वस्त्र बिछाएंगे। भगवान श्री विष्णु को पीला रंग अत्यधिक प्रिय होता है, तो पीले रंग का वस्त्र बिछाएं। और इस प्रकार से देखिए एकादशी महात्म्य की कथाओं की पुस्तक आती है, उसको भी आप पूजा में विराजमान करें। और तिली के ऊपर मैं विष्णु भगवान को विराजमान कर रही हूँ। और देखिए एकादशी में तिली का ही प्रयोग किया जाता है, चावल का प्रयोग नहीं किया जाता है। और इसके बाद में जल का छींटा दे देंगे। और यहाँ पर देखिए आप गणेश जी की भी स्थापना कर सकते हैं, नहीं तो उनका ध्यान करते हुए आप इस पूजन को करें। इस प्रकार से देखिए हम वस्त्र रूपी कलावा इत्र लगा करके अर्पित कर देंगे। आप जनेऊ भी अर्पित कर सकते हैं। साथ में चंदन का तिलक लगाएंगे। सर्वप्रथम दीपक को तिलक लगाएंगे, उसके बाद में श्री हरि विष्णु को उनके चक्र, गदा आदि जो भी और इनके चरण कमलों पर भी इस प्रकार से हम चंदन अर्पित करेंगे इस तरीके से।
और इसके बाद में पुस्तक का भी हम पूजन कर देंगे और तुलसी मैया को हम इस प्रकार से दूर से ही तिलक लगा देंगे। एकादशी के दिन टच नहीं करना चाहिए और तोड़ना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। इस प्रकार से देखिए तिली अर्पित कर देंगे। अक्षत के स्थान पर एकादशी के दिन तिली अर्पित की जाती है। और उसके बाद में जो भी पुष्प हो, वैसे विष्णु भगवान को पीले रंग के पुष्प अत्यधिक प्रिय होते हैं, तो पीले रंग के या जो भी हो वो आप अर्पित करें। और क्योंकि देखिए एकादशी का जो व्रत होता है वो फलाहारी व्रत होता है, तो भोग प्रसाद में आप एकादशी के दिन आप फलाहारी भोग प्रसाद अर्पित करें। तो यहाँ पर मैं फल अर्पित कर रही हूँ, आम, केला और साथ में इस तरीके से देखिए और भी कोई पीला फल हो। पीले रंग का विशेष महत्व होता है विष्णु भगवान के पूजन में। और इस प्रकार से देखिए एक जल का पात्र हम तुलसी दल डाल करके अर्पित करेंगे। और इसके अलावा जो भी आपने फलाहारी भोजन बनाया हो उनको भी आप भोग के रूप में आप उसको भी अर्पित कर सकते हैं। और इसके बाद में हम आरती करेंगे। आप चाहें तो देखिए कपूर से भी आरती कर सकते हैं, नहीं तो जो दीपक हमने प्रज्वलित किया है उसी से आरती कर देंगे। साथ में हाथ में कुछ तिली लेकर के आज के दिन की कामिका एकादशी की कथा अवश्य रूप से पढ़नी या सुननी चाहिए। कथा का वीडियो आपको अलग से मिल जाएगा और क्योंकि इससे वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। इसके बाद में देखिए जो तिली ली थी उन्हें हम प्रभु के चरणों में छोड़ देंगे। उसके बाद में हम प्रार्थना करेंगे, क्षमा याचना करेंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीके से आप इस पूजन को सुबह सवेरे स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद में करें। और थोड़ी देर बाद आप देखिए जो भोग प्रसाद आपने अर्पित किया है उसे आप भोग के रूप में, प्रसाद के रूप में सभी में बांट सकते हैं। कुछ ना कुछ दक्षिणा भी आप यहाँ पे अर्पित अवश्य रूप से करें। एकादशी के दिन दान पुण्य अवश्य रूप से निकालना चाहिए है, क्योंकि देखिए यहाँ पर धूप आदि आ जाएगी तो हम पूजा के बाद में जब ये दीपक शांत हो जाएंगे तो इन्हें हम उठा करके पूजा के मंदिर में रख देंगे। खुले आकाश के नीचे पूजा करने का भी अपना ही एक विशेष महत्व होता है। इस प्रकार से अवश्य रूप से करनी चाहिए कभी-कभी हमें पूजा, और चाहे तो मंदिर में जाकर के भी कर सकते हैं। सावन का महीना है, आज के दिन शिव जी का पूजन अवश्य रूप से करें। और क्योंकि हरिहर के मिलन का ये मास होता है, वैसे तो भगवान श्री हरि विष्णु योग निद्रा में चले जाते हैं, परंतु वो फिर भी हमारे साथ होते हैं। इस प्रकार से आप इस एकादशी का अवश्य रूप से पूजन करें। और देखिए अगर आप व्रत भी नहीं करते हैं ना तो भी आपको ये पूजन अवश्य रूप से एकादशी वाले दिन कर लेना चाहिए, शुद्ध सात्विक रहते हुए। और एकादशी के दिन हो सके तो चावल बिल्कुल ना खाएं। वैसे एकादशी के दिन ऐसा कुछ नहीं है कि चावल नहीं खाने चाहिए। एकादशी के दिन जो निषेध माना गया है वो अन्न का निषेध माना गया है, यानी कि आज के दिन अन्न किसी को भी नहीं खाना चाहिए। तो हो सके तो व्रत करें, नहीं कर सकते हैं तो पूजा तो अवश्य रूप से कर लें। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।